नमस्कार साथियों, मैं मधुर कुमार और आप देख रहे हैं मेरा YouTube चैनल कंप्यूटर क्लासरूम। आज हम आपको इस video में Google Meet app के बारे में बताएंगे कि Google Meet app क्या है और हम लोग Google Meet app का उपयोग कैसे करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं Google Meet app क्या है। Google Meet एक वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग ऐप है जिसके द्वारा आप लोगों से इंटरेक्ट कर सकते हैं। Google Meet द्वारा वीडियो कॉलिंग या वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग की जाती है। इससे आप ऑनलाइन meeting कर सकते हैं, ऑनलाइन class ले सकते हैं या आप अपने फैमिली मेम्बर्स से लाइव वीडियो कॉल कर इसका व्यक्तिगत उपयोग भी कर सकते हैं। तो अब हम बात करेंगे Google Meet का उपयोग कैसे करते हैं। Google Meet का उपयोग करना बहुत ही आसान है। मैं आपको इस video में स्टेप बाय स्टेप सारी प्रक्रिया समझाऊंगा कि आप मेरे द्वारा बताए गए स्टेप्स को फॉलो करके आसानी से Google Meet app में न्यू meeting link kaise bana सकते हैं, उसका लिंक कैसे जनरेट करते हैं और कैसे शेयर करते हैं और उस लिंक को आप अपने फ्रेंड्स या फैमिली मेम्बर्स को शेयर करके Google Meet कॉन्फ्रेंसिंग प्लेटफॉर्म का उपयोग कर सकते हैं। Google Meet को स्मार्टफोन, laptop और डेस्कटॉप सभी पर इस्तेमाल किया जा सकता है। तो आज हम आपको mobile फ़ोन में Google Meet का उपयोग कैसे करते हैं ये आपको इस video में दिखाएंगे। तो चलिए video शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग अपने mobile फ़ोन की स्क्रीन पर आते हैं और प्ले स्टोर में जाते हैं और सर्च बार में Google Meet एप्लीकेशन को टाइप करेंगे। जैसे ही Google Meet एप्लीकेशन को टाइप करते हैं तो कुछ इस तरह का इंटरफेस मेरे सामने ओपन होकर आएगा। तो हम लोग ये आप लोग देख रहे हैं कि यहाँ पे ये दिया हुआ है Google Meet, इस वाले एप्लीकेशन पर क्लिक करेंगे और इसको इंस्टॉल बटन पे क्लिक करेंगे। जैसे इंस्टॉल बटन पे क्लिक करते हैं तो मेरा एप्लीकेशन इंस्टॉल हो जाएगा। उसके बाद में मैं आपको बताऊंगा कि आप लोग इस एप्लीकेशन में एक video conferencing के लिए न्यू meeting का लिंक कैसे जनरेट करके उसे व्हाट्सएप या किसी अन्य प्लेटफॉर्म पर शेयर करके वीडियो कॉल कर सकते हैं, ऑनलाइन meeting ले सकते हैं। तो हमारा एप्लीकेशन इंस्टॉल हो रहा है। तो अभी प्रक्रिया मैं सारी आपको स्टेप बाय स्टेप दिखाऊंगा।
तो Google Meet app हमारा इंस्टॉल हो रहा है। जैसा कि आप लोग देख रहे हैं, एप्लीकेशन हमारा इंस्टॉल हो गया है। ओपन बटन पे क्लिक करते हैं, इसको ओपन करेंगे। जैसे ही ओपन करेंगे तो मेरे सामने इस तरह का एक यूजर इंटरफेस आएगा। तो यहाँ पे आपको जिस मेल आईडी से आपको इस एप्लीकेशन को एक्सेस करना है उस मेल आईडी को सेलेक्ट करेंगे। जैसे मुझे इस मेल आईडी से करना है, मैंने इसको सेलेक्ट कर लिया और यहाँ पे कुछ इस तरह का पेज ओपन होकर आया है जिसमें welcome to Meet original, to make video calls on Meet, allow access to your device, video camera and microphone. मतलब ये कह रहा है कि आप लोग मोबाइल फ़ोन पे इस एप्लीकेशन में अपने वीडियो कैमरा, माइक्रोफोन से मीट को यूज कर सकते हैं। तो हम लोग यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे कुछ परमिशंस वो मांग रहा है जिसको हम लोग अलाउ कर देंगे। हम लोग परमिशंस को अलाउ कर दिए हैं। उसके बाद में मेरे सामने कुछ इस तरह का पेज ओपन हो रहा है। जैसे कि आप लोग देख रहे हैं कि यहाँ पे दिखाई दे रहा है न्यू मीटिंग और ये join with a code. New meeting का मतलब है कि आप लोग यहाँ पर एक नई मीटिंग का लिंक जनरेट करके उसको कहीं भी शेयर करके आप ऑनलाइन वीडियो कॉल कर सकते हैं। और ज्वाइन विद अ कोड का मतलब है जब आप एक लिंक जनरेट होता है तो उसमें एक कोड भी दिया जाता है। अगर हमारी मीटिंग चल रही है तो आप लोग उस कोड को यहाँ पर ज्वाइन विद अ कोड में डाल करके आप लोग आसानी से एंटर हो सकते हैं। तो हम आपको इसमें दिखा रहे हैं कि हम लोगों को एक नया लिंक कैसे क्रिएट करना है। तो हम लोग यहाँ न्यू मीटिंग बटन पे क्लिक करेंगे। जैसे ही न्यू मीटिंग बटन पे क्लिक करेंगे तो मेरे सामने कुछ इस तरह का पेज ओपन होकर आएगा जिसमें ऊपर लिखा हुआ get a meeting link to share. जैसा कि आप लोग देख रहे हैं, हमें इस पे करना है। जब हम लोग इस बटन पे क्लिक करेंगे तो एक नया लिंक जनरेट होगा, तो हम लोग इस पे क्लिक करते हैं। जैसे ही हम लोग क्लिक करते हैं तो आप लोग देख रहे हैं कि इस मीटिंग का लिंक जो है हमारा जनरेट हो गया है, नया लिंक। यहाँ पे नीचे लिखा हुआ है शेयर इनविटेशन, इस वाले बटन पे क्लिक करेंगे और इस लिंक को आप कहीं भी शेयर कर सकते हैं। जैसे शेयर इनविटेशन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे हमारा एक पेज ओपन हुआ है, व्हाट्सएप, टेलीग्राम, जीमेल, फेसबुक, कहीं पर भी आप इसको शेयर कर सकते हैं। तो हम लोग इसको व्हाट्सएप पे शेयर करते हैं। कि मैं इस लिंक को शेयर कर रहा हूँ। जैसा कि आप लोग देख रहे हैं, मैंने इस लिंक को शेयर कर दिया है। तो जितने लोगों को आपको वीडियो कॉल करनी है तो उन लोगों को आप लोग इस लिंक को शेयर कर सकते हैं और उसके बाद में जिन लोगों के पास हमारा लिंक पहुंच गया है वो लोग इस पर क्लिक करेंगे और डायरेक्ट मेरे meeting में ऐड हो सकते हैं। तो हम आपको meeting में ऐड कैसे होते हैं इसका पूरा प्रोसेस दिखाते हैं।
जैसा कि आप लोग देख रहे हैं कि मैंने लिंक व्हाट्सएप के माध्यम से शेयर कर दिया है, तो आप इस लिंक पर क्लिक करेंगे और आप Google Meet application पर आसानी से जुड़ जाएंगे। तो हम आपको एक बात और बताना चाहते हैं, जो हमारा Google Meet app है उसमें आप अपने व्यक्तिगत खाते से, व्यक्तिगत खाते का मतलब क्या है, आप अपनी एक मेल आईडी से आप सौ लोगों को आसानी से ऐड कर सकते हैं। तो जैसा कि आप लोग देख रहे हैं, मैंने आपको यहाँ पर दिखाया था Google Meet app में, यहाँ पे new meeting join with the code दिया। ज्वाइन विद द कोड में कैसे ज्वाइन करते हैं, तो जो लिंक हमने भेजा है आप लोग देख रहे होंगे, यहाँ पे सबसे नीचे बॉटम में देखिए, यहाँ पे लिखा हुआ है ज्वाइन विद अ कोड। ये देखिए यहाँ पे लिखा है ज्वाइन विद अ कोड। आप इस कोड को जैसे ही वहाँ पे एंटर करेंगे तो आप उस कोड से भी आप लोग Google Meet app में जुड़ जाएंगे।
जैसा कि आप लोग देख रहे हैं कि बहुत ही आसान स्टेप्स को फॉलो करके आप Google Meet में एक लिंक को क्रिएट कर सकते हैं और आप एक सिंगल मेल आईडी से सौ लोगों को आप एप्लीकेशन के माध्यम से ऐड करके वीडियो कॉल कर सकते हैं। तो अगर हमारा video पसंद आया हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड के साथ शेयर करें। अगर आपके मन में कोई भी कन्फ्यूज़न हो तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं। धन्यवाद।